एक बार जरा कंफर्म कीजिए कि क्या आप मेरे को सुन पा रहे हैं या फिर नहीं सुन पा रहे। कृपया कंफर्म करें कि क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है। एक बार जरा कंफर्म कीजिए कि क्या आप मेरे को, चलिए निश्चित तौर पे आपको मेरी आवाज़ आ रही है क्योंकि मैं खुद स्वयं को सुन पा रहा हूं। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi के इस कार्यक्रम में। मेरा नाम है Atul Jain और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं आप सबके सामने आज के दिन की कुछ प्रमुख समाचार, कुछ प्रमुख खबरें लेकर आता हूं। तो आज मैं लेकर आया हूं एक ऐसी खबर जो अभी अभी ब्रेक हुई है, जो एक ब्रेकिंग न्यूज है। और इस ब्रेकिंग न्यूज में हमको क्या पता चला है कि एक भारत का मोस्ट वांटेड आतंकवादी जिसका नाम है shahid latif, उसको pakistan में मार दिया गया है, उसकी pakistan में हत्या हो गई है। तो shahid latif कौन था, shahid latif ने क्या कारनामे किए थे और ये घटना जो है, ये घटना क्या है और ये वास्तविकता में उसकी हत्या अगर हुई है, जो कि अभी कंफर्म हो गया है, उसके मृत शरीर के फोटो आ गए हैं, तो निश्चित तौर पे उसकी हत्या हो गई है। तो उसकी हत्या के क्या मायने हो सकते हैं, इस बात को हम बहुत जल्दी से एक बार आज के इस छोटे से बुलेटिन में समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से शुरू करते हैं, सीधे सीधे हम चलते हैं अपने समाचार पर ही। तो एनडीटीवी की न्यूज देखते हैं। यहां पर एनडीटीवी कहता है कि shahid latif की conspirator of the Pathankot terror attack. तो आप में से काफी लोगों को शायद याद होगा कि पठानकोट में क्या हुआ था। तो पठानकोट अगर आप लोगों को याद है तो आप में से कुछ लोगों को शायद याद होगी वो बात कि 2016 में जब नया साल शुरू हुआ था, यानी कि बिल्कुल 1 और 2 जनवरी को के, के टाइम पर, बिल्कुल नए साल की शुरुआत में पठानकोट में जो एयरफोर्स बेस था, जो भारतीय एयरफोर्स का जो पठानकोट में एयरबेस था, वहां पर कुछ आतंकवादी भारतीय सेना की वर्दी पहन के, भारतीय सेना के कपड़े पहनकर वहां पर प्रवेश कर गए थे और कई दिनों तक उन्होंने वहां पर आक्रमण जारी रखा था। क्योंकि अगर आप देखेंगे तो एयरबेस जो होता है किसी भी देश का, किसी भी वायुसेना का, वो कोई छोटा मोटा इलाका नहीं होता, वो अच्छा खासा बड़ा एरिया होता है। तो उस एरिया पर यह आक्रमण किया गया और दो तारीख से, दो जनवरी से लेकर, जब पूरा देश नए साल के जश्न से ऊपर बाहर निकल रहा था, दो जनवरी से लगभग पांच जनवरी तक यह आक्रमण जारी रहा। चार से लेके पांच तक आक्रमणकारियों की संख्या बताई जाती है। इन लोगों ने वहां पर आक्रमण किया। हेवीली आर्म्ड थे, बहुत इनके पास हथियार थे, असलहे थे इनके पास, जिसके साथ ये लोग भारत के वायुसेना के इस बेस में घुसे, दो हज़ार सोलह के सोलह के पठानकोट के बेस में घुसे और उसके बाद इन्होंने वहां पर जाकर भारी गोलाबारी की, भारी जो है आतंक फैलाने की कोशिश की। और क्योंकि ये लोग भारतीय सेना की ही, भारतीय वायुसेना, भारतीय सैनिकों की ही वर्दी पहने हुए थे, इस कारण से इनको ढूंढ पाने में, इनको नियंत्रित कर पाने में भारतीय बलों को बहुत समय लग गया और कई दिनों तक ये युद्ध चला, जिसके बाद इन सभी को मारा गया। इन सबको मार के युद्ध को खाली, इस पूरे क्षेत्र को आतंकवादियों से खाली किया गया। भारत के ये कहा जाता है कि सात जवानों की इसमें मौत हुई थी। हमारे हमने अपने सात जवान इसमें खोए थे। कुछ एक दो सिविलियंस भी मारे गए थे जो आसपास के क्षेत्र में गोलाबारी के बीच में आ गए थे। भारत ने इसकी गंभीर जांच कराई थी और इस पे इस, इस तरह के भी आरोप लगे थे कि एयरबेस के अंदर से भी शायद कोई ना कोई pakistan का साथ यहां पर दे रहा था, इन आतंकवादियों का साथ दे रहा था। अब यहां पे क्या था, ये जो चार पांच जो आतंकवादी थे जो एयरबेस के अंदर घुसे थे, इनका कंट्रोलर जो होता है, इनको जो मैनेज करता है, देखिए हर आतंकवादी अटैक में क्या होता है, कोई एक व्यक्ति होता है जिसको हम कहते हैं हैंडलर। हैंडलर क्या होता है, क्योंकि इस बात को समझिए, किसी भी आतंकवादी हमले की में जो व्यक्ति वास्तविकता में हमला कर रहा होता है वो तो सबसे छोटे स्तर का व्यक्ति होता है, है ना, वो सबसे जूनियर व्यक्ति होता है। हैंडलर वो व्यक्ति होता है जिसने इसकी योजना बनाई होती है और जो इसको कोऑर्डिनेट कर रहा होता है कि मान लीजिए अगर चार पांच आतंकवादी हैं तो वो उन सबसे लगातार संपर्क में है, उनको गाइड कर रहा है कि आपको इस दिशा में जाना है, एक के मैसेज दूसरे तक पहुंचाना है, अगर कोई रणनीति में बदलाव है तो वो बदलाव क्या है, इसका कम्युनिकेशन, इसकी बात वो बता रहा है। तो हैंडलर की भूमिका वही होती है जैसी फुटबॉल के मैच में कोच की होती है। वो वास्तविकता में खेलता नहीं है लेकिन रणनीति सारी वही बनाता है, खिलाड़ी कब कहां क्या कैसे करेंगे ये काम हैंडलर ही करता है। तो ये काम जो था ये हैंडलर का था। तो बेटा ये 2016 का हमारे यहां जो pathankot attack हुआ था, इसका हैंडलर जो था वो shahid latif था, इसका हैंडलर shahid latif ही था। तो ये 2016 का जो एक हमारे यहां इतना गंभीर पठानकोट में हमला हुआ, क्योंकि किसी भी देश के सैन्य अड्डों पर हमला उस देश की संप्रभुता पर हमला माना जाता है, तो यह हमला जो है, इस हमले का हैंडलर shahid latif था। आ, ऐसा नहीं है कि shahid latif इसके पहले कोई अननोन व्यक्ति था। उन्नीस सौ चौरानवे में भी यह जेल गया था आतंकवाद के आरोपों में ही, और 16 साल की जेल की सजा काट के आखिरकार 2010 में यह जेल से बाहर आया था। ठीक है, उसके बाद 2020 आते आते इसको वाघा बॉर्डर के जरिए pakistan भेज दिया गया था, pakistan डिपोर्ट कर दिया गया था। तो ये चीज जो है ये यहां पर करी गई थी। और इस बात को आप समझें कि भाई ये जो है इस, इसके बाद इसको pakistan डिपोर्ट कर दिया गया। तब से ये pakistan में रह रहा था, भारत का एक मोस्ट वांटेड आतंकवादी था। और भारत जो है हर बार जांच में, सुरक्षा में, आपने देखा होगा भारत हमेशा ये कहता है pakistan से कि हमारी जमीन पर जो हमले हुए हैं उनकी जांच कीजिए और उसमें जो भी लोग इन्वॉल्व थे, उसमें जो भी लोग शामिल थे उनको आप सजा दीजिए। उस सजा की मांग में हमेशा shahid latif का नाम भी होता था।
ठीक है, ये तो हो गया shahid latif के बारे में। अब देखते हैं कि इस हमले में वास्तविकता में क्या हुआ है। तो भाई हुआ यह है कि shahid latif जो है ये आज मारा गया है सियालकोट में। तो pakistan में एक सियालकोट शहर है, सियालकोट शहर में किसी मस्जिद के अंदर shahid latif था और यह कहा जा रहा है कि कुछ अनजान लोग जिनको कोई नहीं जानता कि वो लोग कौन थे, जो कि शायद वहां के स्थानीय निवासी थे, ऐसे स्थानीय निवासी जो लोग हैं उन लोगों ने आकर shahid latif को मार दिया है। तो एक जो चर्चा आज जो न्यूज जो आई है वो ये है कि shahid latif की हत्या जो की गई है एक मस्जिद के अंदर की गई है और उस मस्जिद के अंदर अभी पुलिस ने कहा है कि किन लोगों ने हमला किया है उसको वो पुलिस अभी भी पहचानने की कोशिश कर रही है कि यार ये लोग कौन हैं, आक्रमणकारी कौन है, इनका हमला जो है इनकी पहचान अभी करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन ये कहा जा रहा है, कुछ और समाचार पत्रों में ऐसा छपा है कि वो किसी अन्य देश के नागरिक नहीं है, उनमें से कुछ लोगों की शायद पहचान की गई है जिन्होंने shahid latif की हत्या की है और ये व्यक्ति जो है ये स्थानीय लोग हैं, वहां के सियालकोट के लोकल लोग ही हैं जिन्होंने shahid latif की हत्या की है। तो एक मोटरसाइकिल पे कुछ लोग आए जिन्होंने shahid latif को पॉइंट ब्लैंक रेंज से, यानी कि बहुत नजदीक से गोली मार दी और इस तरह से shahid latif को आज मार दिया गया है। ठीक है, अब इस बात को देखें, लतीफ जो था जैश ए मोहम्मद से बिलोंग करता था, ठीक है, और ये पठानकोट का जो आतंकवादी हमला था इसको उसने लीड किया था, इसका वो हैंडलर था जैसा आपको मैंने बताया। ठीक है, अब इसके अलावा क्या हुआ, उन्नीस सौ चौरानवे से, जैसा आपको मैंने बताया चौरानवे से ये जेल में था, दो हज़ार दस में इसने अपना सेंटेंस कंप्लीट किया, जिसके बाद अपनी सजा पूरी करने के बाद भारत ने इसको pakistan डिपोर्ट कर दिया, pakistan भेज दिया कि भाई इसकी सजा कंप्लीट हो गई, अब आप इसको वापस ले जाओ। सोलह साल ये जेल में रहा था, ठीक है, इकतालीस साल का था। और ये जो है इसका ये जो उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत का जो आईसी एट वन फोर हवाई जहाज किडनैप किया गया था, हाईजैक किया गया था, जिसके बाद कई सारे आतंकवादियों को भारत को छोड़ना पड़ा था। याद है, एक हवाई जहाज किडनैप करके कंधार ले गए, आप में से काफी लोग तब पैदा भी नहीं हुए होंगे। भारत का एक बहुत बड़ा क्राइसिस, बहुत बड़ा संकट भारत पे आया था जब एक आईसी एट वन फोर नाम का जहाज जो था वायुयान, उसको किडनैप करके कंधार लेके जाया गया था और उसको छुड़ाने, उसके लोगों को छुड़ाने के बदले में भारत को तीन आतंकवादियों को छोड़ना पड़ा था। यह कहा जाता है कि shahid latif जो है वो उस हमले में भी शामिल था। क्षमा कीजिएगा, मेरा माइक जो है किसी तरह से अंदर चला गया, इसको मैं निकाल लेता हूं ताकि आपको आवाज आवाज साफ से आ रही है ना। चलिए, हाँ ठीक है, बाहर आ गया। तो भाई shahid latif जो है ये जो है ये किया गया। अच्छा, इंटरेस्टिंग चीज ये है, यहां पे मैं इसको ऐसे क्यों पढ़ा रहा हूं, अगर ये कोई एक ऐसी घटना होती कि भाई कोई एक व्यक्ति को मारा गया तो मैं आपको नहीं पढ़ाता। अब मैं बताऊंगा नहीं, मैं आपसे स्पष्ट तौर पे खुल के नहीं कहूंगा, लेकिन एक ऐसा पैटर्न देखने को मिल रहा है कि pakistan में और कनाडा में दोनों जगह जो एक एंटी इंडिया आतंकवादी हैं, भारत विरोधी आतंकवादी हैं, उनकी हत्याओं का एक सिलसिला चल रहा है। ये कौन कर रहा है, ये कैसे हो रहा है, मैं नहीं जानता और मैं मैं इस पर कोई टिप्पणी भी नहीं करूंगा भाई, है ना। ये ये अब आप लोग अनुमान लगा सकते हैं कि शायद ये कैसे किया जा रहा है, ये अनुमान आप लोग लगा सकते हैं। जितना अनुमान आपका अच्छा है उतना ही अनुमान मेरा भी अच्छा है, क्योंकि इस पर कोई स्पष्ट तौर पर रिपोर्ट नहीं है, इसलिए हम कुछ कह नहीं सकते कि ये कैसे हो रहा है। लेकिन एनडीटीवी भी ये कहता है कि लतीफ की जो हत्या है वो ऐसे अनेक आक्रमण हो रहे हैं pakistan में आतंकवादियों पे, जिनमें से मुफ्ती कैसर फारूक और जियाउर रहमान, ये दो बड़े आतंकवादी थे लश्कर ए तैयबा के, जिनको हाल ही में मारा गया। कनाडा में भी आपने देखा कि खालिस्तान से जुड़े हुए अनेक बड़े आतंकवादी, जिनमें से वो निज्जर शामिल हैं, एक पन्नू साहब शामिल थे, तो इस प्रकार के अनेक बड़े आतंकवादी जो हैं उन पर धीरे धीरे हमले बढ़ते जा रहे हैं, जिसको लेकर यह आरोप भी लगाया कनाडा ने कि भारत सरकार इसमें शामिल है। हालांकि pakistan ने अभी तक ऐसा कोई आरोप नहीं लगाया और भारत का यह स्पष्ट स्टैंड है कि भाई इन हत्याओं में आपके यहां जो आतंकवादी मारे जा रहे हैं वो आपका प्रॉब्लम है, हमारा इन हत्याओं से कोई लेना देना नहीं है, हम इनके बारे में कुछ नहीं जानते। लेकिन खबर यह है जो आज आपको जाननी चाहिए थी कि बहुत बड़ा एक आतंकवादी, बहुत ही एक मोस्ट वांटेड आतंकवादी shahid latif आज जो है उसको मार दिया गया है pakistan के सियालकोट के अंदर। आ, किसने मारा, कैसे मारा, जब जांच होगी तो हमको पता चलेगा, लेकिन एक बहुत बड़े पठानकोट हमले में यह व्यक्ति शामिल था। ठीक है, मैं आपको पता है मैं क्या नहीं बोल रहा हूं, और जो मैं नहीं बोल रहा हूं वो आप भी परीक्षा में लिख के मत आइएगा, ये याद रखिएगा। आ, कभी भी कई बार क्या होता है, छात्र अति उत्तेजित हो जाते हैं और परीक्षाओं में कुछ भी लिखाते हैं, लेकिन एक संयत भाषा सीखनी बहुत आवश्यक है अगर आप सिविल सर्विसेज में जाना चाहते हैं तो। मुझे पता है आप में से बहुत लोगों का मन कर रहा है वो बात कहने का, उस बात पे चर्चा करने का, लेकिन जो मैं नहीं कह रहा हूं वो एग्जाम में मत लिख के आइएगा। आप लोग समझदार हैं, आप लोग समझ गए कि मैं किस तरफ इशारा कर रहा हूं। ठीक है, चलिए अब जाने के पहले मैं एक बार ये आपको बता दूं कि भैया हमारे P2I बैच जो आए हैं, सिल्वर गोल्ड प्लैटिनम आप जानते ही हो, सिल्वर 2024 के लिए, गोल्ड 2025 के लिए और प्लैटिनम 2026 के लिए, और 2026 और उसके आगे के लिए, इनमें केवल 5 दिन एक्स्ट्रा किया गया है। ठीक है, यानी कि 15 अक्टूबर, आज 11 तारीख हो गई है, 15 को इसमें एडमिशन क्लोज हो जाएंगे। कल से बैच शुरू हो गया है, इंट्रो क्लास शुरू हो गई है, 3-4 दिन की इंट्रोडक्शन क्लासेस होती हैं। तो अगर आप नहीं जुड़े हैं, एजे लाइव कोड लगाइए, मेरे नाम पे आधारित है, एजे लाइव कोड लगा के आप इन बैच से जुड़ जाइए। P2I है, याद रखिएगा। अगर आपको कभी ऐसा लगता है कि यार मैं इस वर्ष की तैयारी मेरी शायद नहीं हो पाएगी, तो आप केवल 3000 रुपए देके, जो फीस का फर्क है, अच्छा इसमें फीस लिखी नहीं है, ये वाले 23,999 का है सिल्वर, गोल्ड जो है वो छब्बीस नौ सौ निन्यानवे का है और प्लैटिनम जो है वो उनतीस नौ सौ निन्यानवे का है। अगर आप ये वाला कोड लगाते हैं एजे लाइव, तो केवल फीस का फर्क देकर आप अपने बैच को अपग्रेड भी करा सकते हैं। अगर आप नहीं जुड़े हैं तो तुरंत हमारे बैचेस से जुड़ जाइए, अपनी तैयारी को एक सही आकृति, सही आकार दीजिए। ठीक है, चलिए, कोई प्रश्न तो मुझे दिखा नहीं इसमें। जैसे रूस और इजराइल करते हैं वैसे देखो यार, मैं नहीं बोलूंगा ये, मैं अपने मुंह से ये सारी बातें नहीं बोलूंगा, आप भी मत बोलो, ठीक है। और एग्जाम में बिल्कुल लिख के मत आना इस तरह की बातें, ठीक है। चलिए, तो अभी के लिए इतना ही। शाम को चार बजे हिंदी में हिंदू लेकर आपके सामने हाजिर होऊंगा और उसके अलावा कोई और बड़ा समाचार आता है तो वो भी आपके सामने मैं प्रस्तुत करूंगा। मेरे साथ इस सत्र में जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत।